तो हेलो हेलो गाइस, कैसे हो आप लोग? होप आप सब बढ़िया होंगे। तो आ चुके हैं एक और न्यू वीडियो के साथ वापस। तो आज हमको ट्रेड करने वाले हैं Quotex के अंदर, ठीक है। तो फिलहाल मार्केट ने यहाँ पे एक रेजिस्टेंस पे क्लोज किया है, ठीक है। यहाँ पे ट्रेंड अभी हम देख लेते हैं। ट्रेंड है एक अप ट्रेंड। मार्केट में यहाँ एक डब्ल्यू पैटर्न का फॉर्मेशन हो रहा है, ठीक है। मार्केट यहाँ पे एक रेजिस्टेंस पे क्लोज है। नेक्स्ट बाइंग पोजीशन बहुत नीचे बताई गई है, बट यहाँ पे मार्केट एक कंसोलिडेट जोन के अंदर है और यहाँ पे सेलिंग पोजीशन काफी अप है, ठीक है। यहाँ से मैं कॉल ऑप्शन का ट्रेड प्लेस करूंगा, ठीक है। गुड एंट्री पॉइंट के साथ मुझे एंट्री मिली है, ठीक है। कैंडल हाइप मार के नीचे आया, ऊपर सेलिंग पोजीशन अभी काफी ऊपर है, ठीक है। प्रीवियसली आप देख सकते हो यहाँ पे एक सपोर्ट का लेवल था जिसको मार्केट की ब्रेक नहीं कर पा रहा था, ठीक है। और मेरा एंट्री सपोर्ट के नीचे प्लेस है, तो ये कैंडल मेरे पक्ष में बन सकता है, ठीक है। कैंडल वीक कैंडल भी बना सकता है क्योंकि मार्केट एक रेजिस्टेंस पे क्लोज है और नियरेस्ट मार्केट में ये सपोर्ट का लेवल है, ठीक है। तो कैंडल वीक भी बन सकता है लास्ट मोमेंट पे। देखते हैं अभी थ्री सेकेंड, टू सेकेंड, ठीक है। ट्रेड मेरा रिफंड आ चुका है। अभी देखते हैं मार्केट में यहाँ पे बाइंग पोजीशन है जहाँ से कि बायर स्ट्रांगली रिकवर किए हैं, ठीक है। मार्केट में ब्रेकआउट के बाद एक कंटिन्यूशन कैंडल होना ही चाहिए, ठीक है। बट अभी देखते हैं मार्केट में क्या यहाँ से रिजेक्शन आती है, ठीक है। यहाँ से बाइंग प्रेशर है ही, तो यहाँ से मैं कॉल ऑप्शन का ट्रेड भी प्लेस कर ही सकता हूँ, बट मुझे एंट्री थोड़ा सेफ मार्जिनल से चाहिए, ठीक है। यहाँ पे मुझे गुड एंट्री पॉइंट मिला है और यहाँ से मैंने कॉल ऑप्शन के लिए अपना ट्रेड अगेन से प्लेस किया है, ठीक है। क्योंकि मार्केट में यहाँ पे जो सेलिंग पोजीशन होनी चाहिए वहाँ पे बायर्स एक्टिव है, ठीक है, जो कि कैंडल रिएक्शन में आप देख ही सकते हो, बार बार यहाँ से ऊपर ही धकेला जा रहा है बायर्स को, ठीक है। तो गाइस अभी देखते हैं कैंडल में स्ट्रॉन्ग बाइंग पुश आया है, यानी कि इस कैंडल को रिट्रेसमेंट कैंडल बनाया गया है, ठीक है। हमारे पास बाइंग पोजीशन इस लेवल पे अवेलेबल है प्लस मार्केट में, ठीक है। यहाँ से स्ट्रॉन्ग पुश आया ट्वेंटी सेवन से, ठीक है, बट मार्केट को एक रिजेक्शन पॉइंट आया है, ठीक है। मार्केट इस लेवल को स्किप नहीं कर पाया तो कैंडल रेड बन सकती है, बट यहाँ पे हम पुट ऑप्शन के लिए ट्रेड नहीं कर सकते गाइस, because कि यहाँ पे एक रेजिस्टेंस है, उस लेवल का मार्केट ने अभी स्किप आउट किया है, ठीक है। प्लस यहाँ पे हमारे पास फिफ्टी परसेंट का लेवल भी है जो कि मार्केट को टच करना है। मुझे यहाँ की लेवल पे एंट्री मिलता है एंगल्फिंग के, तो ही मैं यहाँ से कॉल ऑप्शन के ट्रेड के लिए जा सकता हूँ। अभी टाइम भी ओवर हो चुका है तो यहाँ से मैं ट्रेड नहीं करूँगा, ठीक है। आज मैं फिक्स अमाउंट से ट्रेड कर रहा हूँ because कि कल मैंने अच्छा खासा कंपाउंडिंग से गेन कर लिया था अकाउंट, ठीक है। देखते हैं अभी मार्केट में बाइंग पोजीशन कहाँ पे, हमें कैंडल पे ही फोकस करना है।
ठीक है, स्ट्रॉन्ग सेलर्स कहाँ से आए हैं? ठीक, मार्केट में यहाँ पे स्ट्रॉन्ग बायर है, बट मार्केट में गैप अप हो चुका है कैंडल, ठीक है। कैंडल ने गैप अप करके रेजिस्टेंस के बिलो ही ओपन किया है, तो ये कैंडल एक रेड कैंडल बन सकता है, ठीक है। बट यहाँ से मार्केट एक डाउन ट्रेंड में है, ठीक है। तो यहाँ से मैं पुट ऑप्शन का रिस्क तो लेना ही चाहूंगा, बट अभी पहले कंडीशन हम रीड करते हैं पहली, ठीक है, कि यहाँ से हम पुट ऑप्शन के लिए ट्रेड प्लेस कर सकते हैं या नहीं, ठीक है। कैंडल में हमें कॉल ऑप्शन के ट्रेड्स के लिए ज़्यादा, तो हमें यहाँ पे कैंडल में कॉल साइड के लिए ज़्यादा स्ट्रॉन्ग सिग्नल्स है, ठीक है, कि यहाँ पे ब्रेकआउट भी हो चुका है और ये इस कैंडल ने गैप अप करके कोई रिएक्शन का लेवल स्किप किया है। देखते हैं अभी कैंडल के अंदर, ठीक है, थर्टी फोर से इनको सेलर्स आ रहे हैं, ठीक है, ठीक है। मार्केट में यहाँ पे बाइंग पोजीशन है, यहाँ से मैं कॉल ऑप्शन का ट्रेड प्लेस करना चाहूंगा, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने कॉल ऑप्शन का ट्रेड एक की लेवल के बॉटम पे प्लेस कर दिया है, ठीक है। एंट्री मैंने काफी नीचे बनाई थी, हाइपिंग की वजह हाइप मारा कैंडल ने और ऊपर लग गया। मार्केट में यहाँ पे स्ट्रॉन्ग रेड का फिफ्टी परसेंट है जो कि ब्रेक हो चुका है। मार्केट में यहाँ थर्टी फोर पे सेलर्स थे, बट बायर ने लास्ट मोमेंट पे एक रेजिस्टेंस पे क्लोज किया है और प्रीवियस कैंडल को थर्टी वन से बायर पुश मिल रहा था, ठीक है, जो कि रिएक्शन में हमने नोट किया है। जो, जो भी यहाँ पे ट्रेड्स कर रहा हूँ गाइस रिएक्शन बेसिस पे है, प्लस प्राइस एक्शन से हम सिर्फ ट्रेंड का कंफर्मेशन ले रहे हैं। कैंडल प्रेडिक्शन के लिए हम प्रॉपर ही डिपेंड है रिएक्शन पे, ठीक है। यहाँ पे एंगल्फिंग का की लेवल है, क्या मार्केट उस लेवल को इसी कैंडल में क्या फिलअप करता है या नहीं, ठीक है। मार्केट में अभी हम देखेंगे, ठीक है, थर्टी सेवन पे बायर्स है, ठीक है, ठीक है, थर्टी सेवन पे बायर्स है, बायर्स अपनी एंट्री दिखा रहे हैं, ठीक है, but buying position previous candle ने काफी नीचे बताई है, तो यहाँ पे मार्जिनल सेफ्टी काफी डीप लग सकता है, ठीक है। मुझे यहाँ पे थर्टी फाइव के नीचे एंट्री मिलता है तो मैं यहाँ से कॉल ऑप्शन के ट्रेड्स के लिए प्लेस कर दूंगा अपना एंट्री, ठीक है। तो यहाँ पे अभी हम देखते हैं मार्केट उस लेवल तक नहीं आ रहा है गाइस, ठीक है, क्योंकि ये राउंडिंग बॉटम पैटर्न है तो उसका ब्रेकआउट हो चुका है, तो एक रेड कैंडल एक्सपेक्टेड है। तो अभी फिलहाल देखते हैं कैंडल ने हमें तो एंट्री नहीं दी है थर्टी फाइव के नीचे, तो हमने एंट्री भी अपना प्लेस नहीं किया है। मार्केट में थर्टी नाइन से सेलर्स आ चुके हैं अब, ठीक है। मार्केट में यहाँ से स्ट्रॉन्ग पुल आया है थर्टी फोर से अगेन से जिस लेवल के लिए हमें प्रीवियस कैंडल में ब्रेकआउट के साथ हमने श्योरिटी ली थी, ठीक है।
ठीक है, मार्केट उस लेवल के नीचे क्लोज करने में कामयाब हो चुका है। अब क्या इस कैंडल में सेलर्स एंटर करेंगे या नहीं, वो तो कैंडल रिएक्शन से ही पता चलेगा। ठीक है, कैंडल थर्टी वाई के ऊपर जा चुकी है और यहाँ पे सेलर्स आ रहे हैं, बट यहाँ पे फ्रेश ब्रेकआउट हुआ है मार्केट का। ठीक है, ट्रेंड भी यहाँ पे हमारे पास डाउन ट्रेंड है। ठीक है, यहाँ हम कॉल का अपॉर्चुनिटी इसीलिए ले रहे हैं क्योंकि दो बार सेलर्स यहाँ पे अपनी डेथ दिखा चुके हैं। राउंडिंग बॉटम पैटर्न से मार्केट अपने टारगेट के लिए प्ले करेगा। कैंडल लास्ट मोमेंट पे भी ग्रीन कैंडल बन सकती है। ठीक है, अभी फिलहाल देखते हैं कैंडल क्या होती है। मुझे यहाँ पे कॉल ऑप्शन के लिए ज़्यादा श्योरिटी हो रही है, ठीक है, मार्केट स्ट्रक्चर के हिसाब से, तो मैं यहाँ पे पुट ऑप्शन अवॉइड करता हूँ ऐसी कंडीशंस में। ठीक है, थर्टी फोर का जो लेवल था मार्केट में इसी लेवल के लिए फाइट हो रही है। अभी देखते हैं कैंडल क्या थर्टी फोर को ब्रेक कर पाती है। ठीक है, मार्केट थर्टी फोर को तो ब्रेक नहीं कर पाई, तो डेफिनेटली ये कैंडल एक रेड कैंडल बन सकता है। ठीक है, बट अभी भी पॉजिटिव थिंक यही है कि मार्केट में अभी तक टारगेट नहीं आया है गाइस। ठीक है, तो टारगेट के लिए मार्केट ऊपर जा सकती है। मैं यहाँ पुट ऑप्शन के ट्रेड नहीं लूंगा, जो कि अपना रोल है रहेगा यहाँ पे। ठीक है, कैंडल ये बेशक रेड बन सकती है, ट्रेडेबल कैंडल है, ठीक है, लॉजिक के हिसाब से, बट यहाँ पे मार्केट में प्रीवियस कैंडल में सेलर स्ट्रेंथ उतनी खास नहीं दिखी हमें। ठीक है, मार्केट में भी ये सपोर्ट से सेलर्स आ रहे थे। ठीक है, ठीक है, मल्टीपल वीक्स का यहाँ पे सपोर्ट है शायद, इस वजह से मार्केट इस लेवल को टेस्ट करने आया है। ठीक है, मार्केट में यहाँ से स्ट्रॉन्ग पुल आया है। ठीक है, थर्टी वन का लेवल है, देखते हैं थर्टी वन के ऊपर क्या मार्केट क्लोज कर पाता है। ठीक है, मार्केट ने एक सपोर्ट पे ओपन कर दिया, तो ये एक श्योर शॉट होगा कॉल ऑप्शन के लिए। ठीक है, यहाँ पे मार्केट ने एक सपोर्ट पे गैप अप कर दिया है, यानी कि मार्केट को इस लेवल को स्किप करना चाहिए। ठीक है, देखते हैं गाइस अभी क्या होता है इस कैंडल के अंदर, क्योंकि मार्केट एक सपोर्ट पे ओपन है और प्रीवियस दो कैंडल ने हमें सेलर स्ट्रेंथ काफी वीक यहाँ पे बताई है। ठीक है, यहाँ पे एक न्यूज रिलीज होगी, देखते हैं हम। कैंडल भी सब ग्रीन आ सकती है लास्ट मोमेंट पे भी, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे प्रॉपर प्राइस एक्शन के अकॉर्डिंग मैं चला हूँ। ठीक है, रिएक्शन भी दिखाया मुझे, तो मैंने उसी अकॉर्डिंग अपना ट्रेड कॉल ऑप्शन के लिए यहाँ पे प्लेस कर दिया था। प्रीवियस सारी कैंडल्स में स्ट्रेंथ यहाँ पे बायर्स की थी ही नहीं। अभी देखते हैं क्या कैंडल हमारे अपोजिट बनेगा।
ठीक है, ये न्यूज़ रिलीज थी, कोई दिक्कत नहीं है गाइस। यहाँ पे न्यू लो लग चुका है, तो यहाँ से मैं कॉल ऑप्शन के लिए ट्रेड अगर मिलेगा तो मैं जा सकता हूँ, ठीक है। ठीक है, मार्केट में 600 से मैं डबल कॉल ऑप्शन के ट्रेड प्लेस कर दूंगा, ठीक है, 600 के लेवल के नीचे ही, इस लेवल के तो ऊपर ही मार्केट क्लोज होगा अगर ये रेड कैंडल बनी तो भी। बेशक न्यूज कैंडल है तो मोस्टली रिवर्स होती है, ठीक है, बट यहाँ पे सेलर्स रियली वीक है। प्रीवियस सारी कैंडल्स ने अपनी वीक का ब्रेकआउट नहीं किया है, ठीक है गाइस। यहाँ पे कोई भी कैंडल है जिसने वीक का ब्रेकआउट ही नहीं किया, तो यहाँ पे सेलर स्ट्रांग नहीं हो सकते। ये जस्ट एक एग्जोशन कैंडल है या न्यूज कैंडल बोल लो, ठीक है। अभी यहाँ पे मेरे पे लॉजिक यही है कि मार्केट में यहाँ पे एक डब्ल्यू या हेड एंड शोल्डर्स बोल लो, ठीक है, ये एक डब्ल्यू पैटर्न है। डब्ल्यू पैटर्न के नेकलाइन के बॉटम पे मैंने ट्रेड को प्लेस किया है और ये डेफिनेटली श्योर ट्रेड है अगर कैंडल रेड भी बनता है तो, ठीक है। प्लस यहाँ पे एक राउंड नंबर्स का भी लेवल अवेलेबल है, तो दो दो कंफर्मेशन थी मेरे पे, तो यहाँ से मैंने कॉल ऑप्शन का ट्रेड प्लेस किया है। देखते हैं मेरा ट्रेड, ठीक है, ट्रेड मेरा डेफिनेटली विन हो चुका है। देखते हैं अभी कैंडल ने किया है गैप अप, ठीक है। अब कैंडल ने गैप अप क्यों किया है उसका रीजन पहले फाइंड करते हैं, ठीक है। ट्रेड तो वैसे भी मिस ही हो गया, ठीक है। यहाँ पे मार्केट को इस कैंडल में, ठीक है, यहाँ पे मार्केट को ये डब्ल्यू का नेकलाइन ब्रेकआउट करना है, ठीक है। उस वजह से प्रीवियस कैंडल एक डब्ल्यू की नेकलाइन पे क्लोज है, ठीक है। और यहाँ पे कैंडल लास्ट मोमेंट पे क्या ग्रीन आ सकती है वो हमें देखना होगा अभी इस कैंडल के फॉर्मेशन पे। मार्केट काफी ही वॉलेटाइल हो चुका है, ठीक है। यूरो जीबीपी का चार्ट है, हम अपना फेवरेट चार्ट यूरो यूएसडी देख लेते हैं। 65% दे रहा है तो रहने दो। यूरो जेपीवाई, ठीक है, हर जगह पे तो न्यूज़ नहीं दिख रही है गाइस मुझे यहाँ पे, ठीक है, सिर्फ यूरो जीबीपी में दिक्कत है, ठीक है। मार्केट में यहाँ पे एंगल्फिंग की लेवल के नीचे क्लोज आउट हो चुका है कैंडल शायद, सॉरी एक सेकेंड, ठीक है, एंगल्फिंग के की लेवल के नीचे मार्केट ने क्या क्लोज आउट किया है प्रीवियस रेड को, ठीक है। मार्केट ने यहाँ पे अगेन से गैप अप किया है एक सपोर्ट को ब्रेक करने के लिए, बट ये गैप अप पे हम ट्रस्ट नहीं कर सकते हैं बिकॉज प्रीवियस की प्रीवियस कैंडल में सेलिंग पोजीशन काफी ऊपर बताई है। तो गाइस यहाँ पर भी हम चार्ट चेंज करते हैं क्योंकि वॉलेटिलिटी काफी हाई हो चुकी है, ठीक है, और ऐसे में ट्रेड करना यानी कि लॉस ही करना है, ठीक है। यहाँ पे भी same pattern, rounding bottom pattern यहाँ पे फॉर्म हो रहा है, ठीक है। तो उसी अकॉर्डिंग अगेन से ट्रेड प्लेसमेंट स्टार्ट करते हैं।
यहाँ पे मॉर्निंग स्टार है, मॉर्निंग स्टार का की लेवल है, प्लस यहाँ पे एक न्यूज कैंडल है, यानी कि यहाँ पे एक मोमेंटम मिलने के काफी ज्यादा चांसेस रहेंगे, ठीक है। यहाँ पे देखते हैं मॉर्निंग स्टार के की लेवल को मार्केट ब्रेकआउट कर चुका है, ठीक है। मार्केट एक सपोर्ट पे क्लोज है, यहाँ से मैं कॉल ऑप्शन का ट्रेड प्लेस करना चाहूंगा, बिकॉज कि यहाँ पे मार्केट ने ब्रेकआउट कर दिया है मॉर्निंग स्टार का लेवल। अभी हमारे पास जो नेक्स्ट लेवल रहेगा, जो कि मार्केट का बेशक टारगेट रहेगा, वो जो कि काफी ऊपर है, बट हम इतना ऊपर सब कंसिडर नहीं करते, हम स्ट्रॉन्ग कैंडल का 50% पहले कंसिडर करेंगे, ठीक है। उसी अकॉर्डिंग हम नेक्स्ट कैंडल पे भी ट्रेड करेंगे। अभी देखते हैं कैंडल यहाँ पे गैप डाउन दिख रहा है मुझे शायद, या फ्लैट ओपनिंग है। फ्लैट ओपनिंग है तो ये ग्रीन ही बनेगा। ठीक है, अभी देखते हैं इस कैंडल क्या बनता है, उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे ट्रेड करेंगे, ठीक है। कैंडल में बायर्स ने प्रेशर किया है, ठीक है। यहाँ पे ऊपर 50 से भी रिजेक्शन आ रहा है, ठीक है, यानी कि यहाँ पे कैंडल में एक स्ट्रॉन्ग पुश आ सकता है लास्ट के कुछ सेकंड्स में, ठीक है। किस डायरेक्शन में आएगा, ठीक है। मार्केट ऊपर 50 को ब्रेक कर रहा, कर नहीं कर पाया है, ठीक है। यहाँ पे पुश आया बट मार्केट में 50 का रेजिस्टेंस से मार्केट यहाँ पे ऊपर नहीं जा पाई, ठीक है। तो ये कैंडल पे पुट ऑप्शन का ट्रेड किया जा सकता है, बट यहाँ पे मोमेंटम हमारे पास स्ट्रॉन्ग है, फ्रेश ब्रेकआउट हुआ है, तो कैंडल ग्रीन बना सकता है, बट यहाँ पे मैं ट्रेड नहीं करूंगा क्योंकि यहाँ पे कंफर्मेशन नहीं है हमारे पास। ये चार्ट ज़्यादा ही वॉलेटाइल है अभी, ठीक है। दूसरे चार्ट्स को हम यूएसडी जेपीवाई को देखते हैं, ठीक है। यहाँ भी बेशक एक अप ट्रेंड चला हुआ है, यानी कि सब में जेपीवाई में ही न्यूज़ लगता है रिलीज हुई है, ठीक है। देखते हैं और जेपीवाई के चार्ट्स, जेपीवाई के और चार्ट्स अवेलेबल नहीं है, ठीक है। सारे उसके अंदर न्यूज़ आ रखी है, ठीक है। हम यूरो जेपीवाई के अंदर ही ट्रेड करते हैं, ठीक है। अभी मार्केट का रिएक्शन देखते हैं 50 के लेवल से, ठीक है। मार्केट को 60 के लेवल से स्ट्रॉन्ग पुल यानी कि स्ट्रॉन्ग सेलर्स की द्वारा धकेला गया है, ठीक है। ठीक, मार्केट ने यहाँ पे कर दिया है गैप डाउन और मार्केट ब्रेक करना चाहता है कॉल ऑप्शन के लिए, बट यहाँ से मैं पुट ऑप्शन का ट्रेड प्लेस करूंगा गाइस, ठीक है। बिकॉज की दो कैंडल मिल के भी ये एक हैमर का अपर विक भी ब्रेक नहीं कर पाया है, ठीक है। लॉजिक यहाँ पे क्या है, बायर स्ट्रेंथ वीक हो रही है, बायर्स को एक राउंडिंग बॉटम पैटर्न्स का रिट्रेसमेंट का नीड है, जो कि यहाँ की कंडीशन अभी बन रही है, ठीक है। देखते गाइस ये कैंडल क्या बनती है अभी। तो गाइस जो जो वीडियो पे न्यू हो वीडियो को लाइक कर दे, चैनल को सब्सक्राइब कर दे, बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर दे ताकि आपको ऐसे लर्निंग कंटेंट्स मिलते रहे, ठीक है। अभी देखते हैं गाइस क्या होता है इस कैंडल के अंदर।
ठीक है, ब्रेकआउट की तैयारी कर तो रहा है बट ट्रेड हमारा विन हो चुका है। अगेन से मार्केट ने गैप डाउन कर दिया है, यानी कि यहाँ पे बायर्स फॉर्म में है, ठीक है, बायर्स यहाँ पे फॉर्म में है तो कैंडल ये ग्रीन बन सकती है, बट यहाँ पे बैक टू बैक दो गैप डाउन, यानी कि यहाँ पे चांसेस बहुत कम है कि अब ये कैंडल ग्रीन कैंडल बने, ठीक है, चांसेस यहाँ पे हद से ज़्यादा कम हो चुके हैं। हम सीधा चार्ट को ही चेंज कर लेंगे, ठीक है। यहाँ पे लेफ्ट रेफरेंस हमारे पास कुछ है नहीं, ठीक है, राउंड नंबर्स पे हम प्रेडिक्शन करेंगे, ठीक है। कैंडल ने गैप डाउन 900 के लेवल पे किया है, कैंडल एक रेड कैंडल भी आ सकती है, बट पहले मार्केट ने एक नीचे जाके सपोर्ट लिया है या रेजिस्टेंस वो हमें नहीं पता है, ठीक है। देखते हैं गाइस कैंडल क्या बनती है, क्योंकि बेशक मार्केट का रूल है हाई लगा है रिवर्सल आना चाहिए। लेकिन यहाँ पे मैं एक 50 मिनट का चार्ट देख लेता हूँ फॉर ऑल ओवर ट्रेंड, तो 50 मिनट में एक ब्रेकआउट दिख रहा है, ठीक है। जस्ट मैं उसको एक ड्रॉ कर लूंगा जिससे कि मुझे हेल्प रहे, ठीक है। मैं इस हिसाब से कुछ ब्रेकआउट मल्टीपल स्विंग्स को कनेक्ट करूंगा एंड उसी अकॉर्डिंग फिर वन मिनट पे हम ट्रेड प्लेस करते हैं, ठीक है। तो अभी यहाँ पे देखते हैं मार्केट में यह हाई लगा हुआ है, ठीक है। मार्केट ने हाई के अबव गैप डाउन करके क्लोज किया है, ठीक है, और मार्केट ने क्लोज मारूबुजू कैंडल बनाई है, बट यहाँ पे करेक्टिव वेव स्टार्ट हो चुकी है, ठीक है। देखते हैं गाइस क्या होता है इस कैंडल के अंदर, बट परसेंटेज वाइज थोड़ा कम है और रिस्क वही है। अगर लॉस हुआ तो मेरा हंड्रेड परसेंट ट्वेंटी डॉलर यानी कि अमाउंट जाएगा, और आने को सेवेंटी परसेंट है, तो हम इसी के अंदर ट्रेड करते हैं, ठीक है। यहाँ पे भी कोई अच्छा सा चार्ट, यूरो जीपीवाई तो है ही, ठीक है। दूसरा कोई यूरो जीबीपी का चार्ट, जीबीपी बट वॉलीटाइल था थोड़ा, यहाँ पे डाउन मोमेंट ही चला हुआ है, ठीक है। डाउन मोमेंट में डाउन मोमेंट को ट्रेड करते हैं, ठीक है। मार्केट का लोवेस्ट पॉइंट था ये स्विंग, जो कि करंट सिचुएशन के हिसाब से राइट है, ठीक है। नेक्स्ट मार्केट का टारगेट क्या हो सकता है, ठीक है, हम रिवर्सल के लेवल को मार्क करेंगे क्योंकि यहाँ पे हम, ठीक है, मार्केट में आया है 50 से स्ट्रॉन्ग रिजेक्शन, यानी कि ये कैंडल के ग्रीन बनने के चांस हाई है, ठीक है। प्रीवियस दो कैंडल, प्रीवियस रेड कैंडल में यहाँ पे सेलिंग मोमेंटम वीक होता हुआ दिखा है, मार्केट एक सपोर्ट पे क्लोज मारूबोजू कैंडल बनाया है, ठीक है, बट ये एक पॉइंट का गैप फिल आउट करने मार्केट नीचे आया है, बट कैंडल एक वीक वीक कैंडल बन सकता है, ठीक है। वो बायर्स का भी हो सकता है या सेलर्स का भी। यहाँ पे सेलर्स मोमेंटम में है तो हम सेलर्स के साथ ट्रेड बनाएंगे, ठीक है। मार्केट में गैप गैप अप हुआ है, ठीक है, यहाँ पे कोई लेवल तो है नहीं और गैप अप का यहाँ पे मुझे कोई रीजन नहीं दिख रहा है, ठीक है। तो यहाँ से ट्रेड बनाने का इरादा हम नहीं कर सकते। हाँ यहाँ पे मैं कॉल ऑप्शन का ट्रेड बनाऊंगा अगर मार्केट इस ब्लू लाइन के नीचे मुझे एंट्री देता है, ठीक है। ब्लू लाइन के नीचे ही मैं प्रॉपर कॉल कॉल डायरेक्शन की एंट्री बना सकता हूँ, ठीक है। पाँच सेकंड में मुझे अगर एंट्री मिलता है तो मैं यहाँ से कॉल ऑप्शन का ट्रेड बना लूंगा, ठीक है। एंट्री नहीं दी है गाइस, ठीक है, अब जाके एंट्री आई है तो मार्केट इस लेवल के ऊपर ही क्लोज होगा जो कि प्रीवियस कैंडल में हमें बता दिया है, ठीक है। अभी देखते हैं मार्केट पर वो लास्ट सेकंड पे हमें रिएक्शन स्ट्रॉन्ग नहीं आया था, तो ट्रस्ट भी नहीं कर सकते गाइस। आफ्टर थर्टी सेकंड की ब्रेकआउट में मैं ट्रस्ट नहीं करता हूँ, ठीक है। अभी मार्केट में देखते हैं, ठीक है, थर्टी वन के लेवल पे थर्टी तो कोई लेवल नहीं है, ठीक है। मार्केट में अभी हम देखते हैं थर्टी वन से क्या बायर्स एक्टिव होते हैं, मार्केट को यहाँ पे रेजिस्टेंस फेस करना चाहिए, ठीक है। बायर्स आ चुके हैं, मैं यहाँ से कॉल ऑप्शन के ट्रेड के लिए जाना चाहूंगा। थर्टी के नीचे मुझे एंट्री मिल जाए तो मैं यहाँ से कॉल ऑप्शन का डेफिनेटली ट्रेड प्लेस कर दूंगा, ठीक है। थर्टी थ्री पे है नंबर्स, ठीक है। थर्टी फोर से भी स्ट्रॉन्ग पुश आ रहा है मार्केट को, ठीक है। कैंडल डेफिनेटली ग्रीन बनेगा क्योंकि रिएक्शन ने बता दिया है अब। तो देखते हैं गाइस क्या होता है अभी इस कैंडल के अंदर, ठीक है। अभी देखते हैं मार्केट को स्ट्रॉन्ग पुल कहाँ से आया है, ठीक है। थर्टी फोर से अगर क्लोज होता है थर्टी फोर पे तो मैं यहाँ से कॉल ऑप्शन का रिस्क ट्रेड प्लेस कर दूंगा, ठीक है। तो थर्टी फोर के नीचे यहाँ पे सक्षम हुए बायर्स, बट यहाँ पे टारगेट था कि मार्केट को लेवल ब्रेक करना था जो कि अचीव नहीं कर पाया, तो डेफिनेटली ये बायर्स का कैंडल आ सकता है गाइस, ठीक है। डेफिनेटली अगर मार्केट टारगेट तक नहीं गया है तो डेफिनेटली ये बायर्स कैंडल आएगा, ठीक है। तो यहाँ से मैं कॉल ऑप्शन का ट्रेड प्लेस करना चाहूंगा, ठीक है। एंट्री पॉइंट मुझे चाहिए थर्टी वन के नीचे, ठीक है। उसके पहले यहाँ पे मैं कॉल ऑप्शन के लिए नहीं जा सकता क्योंकि काफी रिस्की ट्रेड हो जाएगा। तो गाइज अब थोड़ा वीडियो लंबा हो रहा है, ठीक है, क्योंकि ट्रेड्स मिलना अभी मुश्किल है, क्योंकि मार्केट से हमने सात आठ ट्रेड का प्रॉफिट निकाला है। अब मार्केट इतना इजीली हमें प्रॉफिट नहीं देगा, ठीक है। मार्केट तुम्हारा अभी पेशेंस चेक करेगा कि तुम कितना टाइम बैठ सकते हो, और हम बैठ सकते हैं, हमें कहाँ जल्दी है, ठीक है। मार्केट में यहाँ पे, ठीक है, एंगल्फिंग का की लेवल है वो तो ब्रेकआउट हो चुका है, ठीक है। मार्केट में यहाँ देखते हैं 75 का लेवल ब्रेकआउट हो चुका है, बट मार्केट में ऊपर से रिजेक्शन आई है। यहाँ पे डब्ल्यू का नेकलाइन है, मेरे को यहाँ पे एक गुड एंट्री पॉइंट चाहिए बिलो दिस की लेवल, ठीक है। ठीक है, 75 पे, ठीक है, बायर्स एंट्री आ चुकी है। यहाँ से मैंने कॉल ऑप्शन का ट्रेड प्लेस कर दिया है। अभी यहाँ पे मैंने टोटली एक राउंड नंबर बेस्ड ट्रेड किया है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे मैंने लेफ्ट रेफरेंस तो देखा ही नहीं है कि यहाँ पे मोमेंटम डाउन है, बट यहाँ पे एक रिट्रेसमेंट का स्विंग है जिसको कि हम प्ले कर सकते हैं, ठीक है। ये थोड़ा रिस्की ट्रेड है बिकॉज कि यहाँ पे एक फ्रेश ब्रेकआउट हुआ है और ये रिट्रेसमेंट का स्विंग है जिसको कि हम इजीली यहाँ पे प्ले कर सकते हैं। और यहाँ पे एक राउंड नंबर प्लस ये एक डब्ल्यू पैटर्न है, ठीक है। तो डब्ल्यू पैटर्न की की लेवल के बॉटम पे मैंने यहाँ पे अपना ट्रेड प्लेसमेंट किया है, ठीक है। मार्केट ने अभी तक रेजिस्टेंस टच नहीं किया है, तो यहाँ पे उस हिसाब से मैंने कॉल ऑप्शन का टारगेट प्लेस किया है जो कि है अबव साइड, ठीक है, जो कि ग्रीन लाइन है वही हमारा एक रेजिस्टेंस पॉइंट है। मार्केट में ये कैंडल रेड बन सकता है गाइस, क्योंकि मार्केट को ये अपर साइड का 97 का लेवल स्किप आउट करना था जो कि नहीं कर पाया। बट यहाँ पे रूल ये लागू होता है, देयर इज अ मोमेंटम, ठीक है, ये एक मोमेंटम है और मोमेंटम में डब्ल्यू बना है तो मार्केट टारगेट के लिए ही जाएगा, ठीक है। तो अभी देखते हैं गाइस, हमें खाली ट्रेड चाहिए और दो चार, उसके बाद फिर सेशन क्लोज करते हैं, ठीक है। यह अच्छा मोमेंटम था गाइस, बट यहाँ पे श्योरिटी बहुत कम हो जाती है ऐसा मोमेंटम पकड़ने में, ठीक है। अचानक से गिरेगा कोई सोच नहीं सकता है, बट वो फिर प्ले अलग तरीके से ही कर पाते हैं हम, ठीक है। देखते हैं कैंडल क्या बनता है। कैंडल को रिजेक्शन कहाँ से आया, रिजेक्शन मेन चीज ही हमने मिस कर दी, ठीक है। मार्केट में वीक कैंडल ही बन रहा है तो नेक्स्ट स्ट्रॉन्ग आ सकती है, ठीक है। लास्ट मोमेंट पे कैंडल डाउन आई है और लास्ट मोमेंट पे एंगल्फिंग हुई है, तो 90% चांस है कि ये कैंडल एक ग्रीन कैंडल ही बने, ठीक है। मैं ट्रेड करूंगा सिर्फ शॉर्ट ट्रेड पे, क्योंकि यहाँ पे एक दूसरा पैटर्न भी होता है जो कि एम पैटर्न होता है और ट्रेंड रिवर्सल, और चार्ट अवेलेबल ही नहीं है। यूरो जीबीपी, यूरो जीबीपी है, ठीक है, यूएसडी जेपीवाई, ठीक है, यूएसडी जेपीवाई में ही है हम। देखते गाइस, मैं फिक्स अमाउंट से ही ट्रेड कर रहा हूँ, इसलिए थोड़ा टारगेट 200 डॉलर का है, इसलिए टाइम लग रहा है गाइस गेन करने में, ठीक है। बट प्रॉपर नॉलेज के साथ आपको वीडियो मिल रही है, तो यहाँ पे आपको प्रॉपर फोकस करना है ओनली ऑन लर्निंग, ठीक है। मार्केट में यहाँ पे एंगल्फिंग हो चुका है, यानी कि टारगेट है, मार्केट ऊपर जाके एक न्यू हाई लगा सकता है, ठीक है।
ये कैंडल मुझे थोड़ा बॉटम पे एंट्री देता तो मैं यहाँ से कॉल ऑप्शन का डेफिनेटली एंट्री प्लेस करता, ठीक है। अभी मेरे को यहाँ पे पंद्रह मिनट पे थोड़ी कंडीशन रेड कर लेने दो, ठीक है। मार्केट यहाँ से सपोर्ट से ही आया है, ठीक है। तो ठीक है, तो कुछ और भी दिखा है हमें मार्केट में। अभी ये कितने हद तक वर्क करेगा गाइस वो हमें नहीं पता, बट हम एक रेफरेंस ले सकते हैं, ठीक है। मार्केट में ये कैंडल ग्रीन बनेगा, ठीक है। मार्केट को आया है 52 से रिजेक्शन, देखते हैं कैंडल क्या होती है। ओवरलैप का भी लेवल है 50 पे, देखते हैं गाइस। 47 पे बायर्स ने थोड़ा पुश किया, 47 पे क्लोज होगा तो मैं नेक्स्ट कॉल ऑप्शन के ट्रेड के लिए जाना चाहूंगा, ठीक है। मार्केट ने यहाँ पे एक रेजिस्टेंस पे टच करके एक कैंडल तो बनाई है, यहाँ पे सेलर्स को एंगल्फ किया गया है। अगर मुझे एंट्री मिलेगा तो मैं डब्ल्यू की की लेवल के बॉटम पे एक कॉल ऑप्शन का रिस्क एंट्री बनाना चाहूंगा, ठीक है। कैंडल श्योर है कि कॉल की साइड जा सकती है, ठीक है, बट यहाँ पे हंड्रेड परसेंट ट्रेड नहीं है। हंड्रेड परसेंट ट्रेड कब हो जाएगी, जब हमें इस लेवल के नीचे एंट्री मिल जाती, ठीक है। ये टेढ़ी लाइन को मैं रेड कर देता हूँ जिससे कि मुझे पता रहे कि ये एक रिट्रेसमेंट का स्विंग है बस, ठीक है। मार्केट में देखते हैं 52 पे सेलर्स है जो कि मार्केट को नीचे धकेलने का फुल ट्राई कर रहे हैं, ठीक है। ठीक है, 52 से स्ट्रॉन्ग पुश आया है गाइस, ठीक है, और 47 के नीचे अगर क्लोज कर दिया तो यहाँ से सेलर्स कंटिन्यू कर सकते हैं, ठीक है। 47 पे क्लोज किया मार्केट, ठीक है, डब्ल्यू के नीचे एंट्री में यहाँ से कॉल ऑप्शन जाना ही ज्यादा बेनिफिट समझूंगा, ठीक है। मोमेंटम डाउन है बट मैं मोमेंटम के अगेंस्ट ट्रेड कर रहा हूँ अभी, क्योंकि कंडीशन वैसा बना है, ठीक है। अभी यहाँ पे मैं ट्रेड नहीं करूंगा कॉल ऑप्शन, ठीक है गाइस। यहाँ पे मार्केट एम पैटर्न बना चुका है, ठीक है। कैंडल ने टारगेट तो दे ही दिया है, तो ये कैंडल एक ग्रीन कैंडल बन सकता है। अभी फिलहाल देखते हैं देयर इज अ मोमेंटम, ठीक है। मुझे अगर एंट्री मिलता भी तो भी मैं यहाँ से कॉल ऑप्शन के लिए तो जब मॉर्निंग स्टार के की लेवल पे आता तब ही मेरा एंट्री एग्जीक्यूट होता, ठीक है। मॉर्निंग स्टार के की लेवल पे अगर रिएक्शन देखेंगे तो ठीक, की लेवल पे अभी हम रिएक्शन को वॉच करते हैं, ठीक है। मार्केट में बाइंग तो आ ही रही है, ठीक है। मार्केट में ये कौन सा लेवल है, ठीक है, मार्केट में ये 97 का लेवल है जहां से स्ट्रॉन्ग सेलर्स आए हैं। 97 पे एंटर मिलेगा तो गाइस हम पुट ऑप्शन के लिए यहाँ पे ट्रेड कर सकते हैं, ठीक है। कैंडल ऊपर आना चाहिए, कंडीशन यही है अभी, ठीक है, कैंडल डाउन गया, यहाँ से मैं कॉल ऑप्शन का ट्रेड प्लेस कर देता हूँ, ठीक है। कैंडल ने मुझे सेलिंग पॉइंट पे एंट्री नहीं दी है, यानी कि कैंडल ने एक बाइंग पॉइंट पे एंट्री दे दी है, जो कि एंगल सॉरी मॉर्निंग स्टार का की लेवल है, प्लस ऊपर एक एम पैटर्न बना है, there is a momentum, so यहाँ पे एक रिट्रेसमेंट कैंडल की आवश्यकता होगी, ठीक है। तो देखते हैं इस कैंडल क्या बनती है। कैंडल में यहाँ पे थोड़ा बहुत बाइंग पोजीशन दिख रहा है हमें, ठीक है। सेलर्स आए हैं, कोई दिक्कत नहीं है, हमें सिर्फ टू हंड्रेड डॉलर्स का टारगेट लेना है, बट ये कैंडल को भी लास्ट मोमेंट पे हमारे एंट्री पॉइंट के ऊपर ही क्लोज होना है। अभी देखते हैं क्या होती है, ठीक है। ठीक है, एक पॉइंट से मेरा गाइस लॉस हो चुका है, ठीक है। अभी मैं प्रॉफिट का रिस्क ले रहा हूँ, ठीक है, क्योंकि अभी बहुत लंबी वीडियो हो जाएगी गाइस, ठीक है। यहाँ पे मार्केट ने एक सपोर्ट पे क्लोज किया तो डेफिनेटली कैंडल तो ग्रीन आ ही सकती है और टारगेट भी मार्केट का आ ही चुका है, ठीक है। देखते हैं गाइस, इसके बाद हमारा वन सेवेंटी सेवन डॉलर होगा। तो गाइस चार्ट है, थोड़े कम चार्ट अवेलेबल है यहाँ पे, ओटीसी में भी कर सकते हैं अभी तो हम, ठीक है। जीबीपी यूएसडी में करते हैं, भले परसेंटेज कम है। यहाँ पे ट्रिपल टॉप पैटर्न बन रहा है, ठीक है। ठीक है, मार्केट में यहाँ पे नीचे अभी भी रिजेक्शन पॉइंट है, मैंने यानी कि नेकलाइन यहाँ पे काफी वॉलेटाइल है, ठीक है। मार्केट में सेलिंग पोजीशन के ब्रेकआउट्स हो चुके हैं यहाँ पे, ठीक है। कैंडल डेफिनेटली यहाँ पे रेड आ सकती है, बट यहाँ पे सेलिंग पोजीशन के ब्रेकआउट फेक है, ठीक है। कंडीशन देखते हैं गाइस, क्योंकि जस्ट हमने चार्ट शिफ्ट किया है, ठीक है। यहाँ मॉर्निंग स्टार बना है, there is a no level, तो मार्केट यहाँ से तो ऊपर रह ही सकती है, बट यहाँ पे अगेन से मॉर्निंग स्टार का ब्रेकआउट हो चुका है, तो कैंडल देखते हैं रेड ही बनना चाहिए उधर, ठीक है। यहाँ पे एक ट्रेड बन रहा है नेक्स्ट कैंडल के लिए, अगर कैंडल मेरे ग्रीन लाइन के बॉटम पे क्लोज करने में कामयाब रहेगी तो यहाँ से सेलर्स अगेन से मूवमेंट दे सकते हैं हमें, ठीक है। यहाँ पे सेलर्स है, लेवल कौन सा है, 270 का लेवल है, कैंडल को प्रॉपर फोकस करेंगे गाइस, ठीक है। ठीक है, यहाँ से सेलर्स 254, ठीक है, 254 पे सेलर्स है, क्या हमें वहां पे एंट्री मिलती है, ठीक है। 254 पे हमें एंट्री मिल चुकी है, प्लस सेलर्स ने अपना एंट्री पॉइंट भी दिखाया है, ठीक है। अब मार्केट यहाँ पे दो कैंडल को रिट्रेसमेंट बनाने के बाद मार्केट जाएगा सेकंड टारगेट के लिए, ठीक है, जो कि यहाँ पे अवेलेबल है। अब उस टारगेट में काफी स्पेस है, अगर लॉस कब होगा, अगर कैंडल तुरंत हाइप मार के नीचे का लेवल टच करके बायर्स एंट्री दिखाए वैसी ही कंडीशन में कैंडल ग्रीन बन सकता है। तो देखते हैं गाइस अभी कैंडल क्या रहती है, कैंडल को ही फोकस करेंगे और इसके बाद भी मेरा टारगेट तो अचीव नहीं ही होगा। ठीक है, कैंडल प्रॉपरली आ ही रही है। अभी मार्केट ने यहाँ पे पोजीशन टच कर ली है, पर यहाँ पे नेक्स्ट पुट ऑप्शन के लिए ही ट्रेड है। मैं यहाँ से थर्टी डॉलर का ट्रेड कर सकता हूँ गाइस, ठीक है, क्योंकि अभी वन सेवेंटी एट डॉलर हो चुका है मेरा बैलेंस, ठीक है। मेरे को चाहिए ओनली सिर्फ ट्वेंटी टू डॉलर्स, ठीक है। ट्वेंटी टू डॉलर्स के लिए यहाँ पे मैं थर्टी डॉलर से यहाँ पे ट्रेड कर रहा हूँ। फिफ्टी वन, ठीक है, there is a breakout point. ऊपर कौन से लेवल से फोर्टी नाइन से रिजेक्शन आई है, यानी कि फिफ्टी में अभी भी स्पेस है। मार्केट ने यहाँ पे गैप डाउन किया है, but after week candle gap down, यानी कि ज़्यादा श्योरिटी नहीं है गाइस, ठीक है। कौन सा चार्ट था, ठीक है। मार्केट ने यहाँ पे ग्रीन कैंडल फॉर्म करना स्टार्ट कर दिया है। एक ओटीसी में ट्रेड लेके निकलते हैं गाइस, क्योंकि अभी सारे मार्केट थोड़े उलट पुलट यानी कि थोड़े साइडवेज जैसे कि हो रखे हैं, तो यहाँ पे मैं एक यूएसडी बीआरएल वगैरह में ट्रेड कर सकता हूँ, बिकॉज कि मेरे को टारगेट ही अचीव करना है अभी फिलहाल, ठीक है। यहाँ पे फिफ्टी परसेंट से मार्केट में स्ट्रॉन्ग बायर आए हैं, ठीक है। मार्केट ने कर दिया है गैप अप, ठीक है। यहाँ पे मार्केट ने कर दिया है गैप अप। यहाँ पे पुट ऑप्शन का ट्रेड है, यहाँ से मैं पुट ऑप्शन के लिए ट्रेड प्लेस कर दूंगा, ठीक है। ये हमारी काफ़ी पुरानी स्ट्रेटजी है, एक एडवांस ट्रेंड लाइन, ठीक है। एडवांस ट्रेंड लाइन का यहाँ पे सेटअप बन रहा था, ठीक है, बट यहाँ पे हमने ट्रेंड के अगेंस्ट ट्रेड किया है, तो मार्केट पनिश भी कर सकता है। यहाँ पे गैप अप किया है, गैप अप किया है मार्केट ने कि वो नीचे का fifty percent of strong green break कर पाए, ठीक है। बट हमें प्रॉपरली देखना होगा क्या मार्केट ने यहाँ, ठीक है, मार्केट में फिफ्टी परसेंट का लेवल काफ़ी नीचे ही है, तो मार्केट को नीचे के लेवल ब्रेक करने के लिए ही गैप अप होना है। कैंडल रेड बन सकता है गाइस, ठीक है, क्योंकि हमने यहाँ पे एक मोमेंटम भी है हमारे पास, प्लस सेलर्स मोमेंटम यहाँ पे डाइंग है, तो यहाँ पे मैंने थोड़ा गलती कर दी। तो देखते हैं गाइस अभी ये ट्रेड अगर मेरे लॉस में ही जा रहा है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे मार्केट एम पैटर्न भी बना सकता है, ठीक है। प्रीवियस कैंडल ने यहाँ पे वीक पोजीशन बताई थी, ठीक है। अभी देखते हैं गाइस, अभी हमें प्रॉपर एक रिस्क अच्छा खासा सिक्सटी डॉलर्स का ही ट्रेड करना होगा, क्योंकि यहाँ पे मुझे टारगेट जल्द से जल्द अचीव करना है और काफ़ी लंबा वीडियो भी बन चुका है, ठीक है। तो यहाँ पे मुझे प्रॉपर टारगेट के लिए अभी सिक्सटी डॉलर का यहाँ पे ट्रेड प्लेस करना पड़ेगा, ठीक है। उसी अकॉर्डिंग फिर यहाँ पे मैं ट्रेड को प्लेस करूँगा, ठीक है। यहाँ पे मार्केट एक डब्ल्यू पैटर्न बना रहा है, ठीक है।
बट यहाँ पे हम देखते हैं कि क्या क्या कंडीशन हो सकती है, क्योंकि यहाँ पे मोमेंटम डाउन है। पंद्रह मिनट के अकॉर्डिंग भी यहाँ पे एक लोअर हाई का लेवल है, यानी कि यहाँ से मार्केट रिवर्स हो भी सकती है। देखते हैं अगर मार्केट लोअर हाई के अबव क्लोज करता है तो यहाँ से मैं कॉल ऑप्शन का ट्रेड लूंगा, ठीक है। 907 से स्ट्रॉन्ग सेलर्स आ रहे हैं, ठीक है, 903 से भी सेलर्स आ रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ से फिर पुट ऑप्शन के लिए हमें अच्छा खासे ट्रेड्स मिल सकते हैं। एक ही ट्रेड प्लेस करना है और वो भी श्योर शॉट, ठीक है। कैंडल थोड़ा ऊपर जाएगा, एंट्री मिलेगी 903 पे, तो ही हम यहाँ से एक पुट ऑप्शन का श्योर ट्रेड प्लेस कर सकते हैं, ठीक है। अभी देखते हैं कि कैंडल रिएक्शन क्या बोलता है। प्रीवियस कैंडल ने हमें दिखाया कि यहाँ पे स्ट्रॉन्ग सेलर्स है 903 पे, बट यहाँ पे मार्केट नीचे सपोर्ट ले रहा है, तो यहाँ से हम कॉल ऑप्शन के लिए भी ट्रेड को प्लेस नहीं कर सकते हैं because कि ये काफ़ी रिस्क ट्रेड हो जाएगा, ठीक है। देखते हैं गाइस, अच्छे ट्रेड्स के लिए वेट ही करना पड़ रहा है अभी, ठीक है, क्योंकि सारे मार्केट में न्यूज़ आ रखी है, तो इस न्यूज़ मार्केट में इतने काफ़ी वॉलेटाइल मार्केट में भी हमें टारगेट के लिए ट्रेड करना है, यानी कि काफ़ी रिस्की है, ठीक है। यहाँ पे बाइंग पोजीशन है कुछ यूएसडी जीपीवाई के चार्ट में, बट यहाँ पे प्रॉपर तरीके से तो बाइंग पोजीशन पे मार्केट तो नहीं जा सकता। ये न्यूज़ कैंडल है तो मोस्टली नेक्स्ट कैंडल रिवर्स हो सकती है, बट यहाँ पे टारगेट नीचे काफ़ी डीप है पंद्रह मिनट के अकॉर्डिंग, ठीक है। तो कैंडल ये नेक्स्ट वाली रेड भी बन सकती है, ठीक है। बट यहाँ पे मैं ट्रेड नहीं करूँगा क्योंकि ये प्योर गैम्बलिंग हो जाएगी, क्योंकि प्रीवियस हमें पता होता है अगर रिवर्स होगी तो वो कहाँ से होगी। यहाँ पे रिवर्सल के चांस कम है, ठीक है, रेड भी बन सकती है गाइस, ठीक है। अभी देखते हैं कि कैंडल क्या बनती है, उसी के अकॉर्डिंग नेक्स्ट कैंडल पे या तो फिर प्रॉपर एक ट्रेड के लिए बैठेंगे हम, ठीक है। यहाँ पे कुछ बाइंग पोजीशन, ठीक है, पंद्रह मिनट के अकॉर्डिंग बेटर व्यू मिल रहा है बाइंग पोजीशन का, ठीक है। टाइम जा चुका है, ट्वेंटी नाइन सेकेंड हो चुके हैं, तो यहाँ पे ट्रेड नहीं बन सकता, ठीक है। यहाँ पे प्रॉपर ही ट्रेड के लिए वेट करना होगा। देखेंगे रिएक्शन पे फोकस कि कहाँ से बायर आ रहे हैं, ठीक है। चार्ट ही चेंज करते हैं क्योंकि एक ट्रेड के लिए हम बहुत टाइम ले रहे हैं अभी, बट अमाउंट भी हाई है, तो उसी अकॉर्डिंग गाइस वेट करना है हमें, ठीक है। मार्केट टोटली हमारा पेशेंस टेस्ट कर रहा है, ठीक है। यहाँ पे कुछ बाइंग पोजीशन पंद्रह मिनट के अकॉर्डिंग है, ठीक है। मार्केट यहाँ पे वीक कैंडल बना दिया है, ठीक है। प्रॉपर देखेंगे अभी इस कैंडल का रिएक्शन। नेक्स्ट पे यहाँ पे मैं शॉर्ट ट्रेड प्लेस करना चाहूँगा, ठीक है। अभी मार्केट में बाइंग पोजीशन का ब्रेकआउट हो चुका है, ठीक है। तो ये कैंडल रेड भी आ सकती है, ग्रीन भी आ सकती है, बट प्रीवियस कैंडल का जो न्यूज़ कैंडल का वीक है, जो कि मार्केट में सेलर ब्रेक नहीं कर पाया, प्लस सेलर मोमेंटम में है और सेलर का वीकनेस हमें यहाँ पे दिख रहा है, ठीक है। सारे चार्ट को देखते हैं, ठीक है, यहाँ पर भी टारगेट के नियरेस्ट हमारे लिए यही चार्ट बेस्ट है, क्योंकि यहाँ पे एक नेक्स्ट कॉल ऑप्शन का ट्रेड बन रहा है। अगर कैंडल यहाँ पे क्लोज होती है तो यहाँ से मैं एक नेक्स्ट कॉल ऑप्शन का ट्रेड प्लेस करूँगा। ठीक है ठीक है ठीक है गाइस, यहाँ से मैंने कॉल ऑप्शन का अपना एंट्री बना दिया है। ठीक है, अभी ये कैंडल श्योर है कि मेरे एंट्री पॉइंट के ऊपर क्लोज होगा और मार्केट यहाँ से रिवर्स कर सकता है। ठीक है, तो क्योंकि यहाँ पे एक वीक, ठीक है, एक कैंडल का लोअर वीक को ब्रेक करने के लिए दो सेलर्स की कैंडल फेल हुई है। जब सेलर फेल हुए हैं तो बायर यहाँ पे एंट्री कर सकते हैं। तो इसी अकॉर्डिंग यहाँ पे मैंने एक कॉल ऑप्शन का ट्रेड प्लेस किया है। प्रीवियस कैंडल के रिएक्शन ने हमें दिखाया है कि बायर यहाँ से रिकवरी कर रहे हैं और सेलर ऊपर से पुश कर रहे हैं। ठीक है, तो इस वजह से प्रीवियस कैंडल काफ़ी वीक बनी और मार्केट में यहाँ पे एक न्यू हाई लग सकता है, लोअर हाई। तो ये करेक्टिव वेव है, बट हमने प्रॉपर एक मोमेंटम को रिवर्स कर दिया है। देखते हैं अभी कैंडल क्या रहती है, क्योंकि लास्ट ट्रेड है, इसके बाद मेरा टू हंड्रेड डॉलर का जो टारगेट है वो कंप्लीट हो जाएगा। ठीक है, थ्री टू वन। ठीक है, तो यहाँ पे मेरा टारगेट भी डन हो चुका है, बट ट्रेड, ठीक है, ट्रेड भी मेरा एग्जिट हो चुका है। तो गाइस कैसा लगा होगा आपको वीडियो तो कमेंट में बताना। ठीक है, आज काफ़ी टाइम लगा गाइस मुझे ट्रेड करने में, क्योंकि यहाँ पे मार्केट में आप देख सकते हो न्यूज़ कैंडल काफ़ी आ रही थी। ठीक है, तो यहाँ पे फिर मार्केट काफ़ी वॉलीटाइल था, तो ऐसे वॉलीटाइल मार्केट में मार्केट आपके पेशेंस टेस्ट करता है। ठीक है, तो गाइस कैसा लगा वीडियो आप लाइक कर देना, कमेंट कर देना। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद एंड वंदे मातरम। और कोई भी क्वेरी हो ट्रेडिंग का, ठीक है, तो आप मुझे टेलीग्राम पे डायरेक्ट डीएम भी कर सकते हो। तो मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में गाइस।